तो दोस्तों आप सभी के फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन की setting ज़रूर होती है और दोस्तों ये setting इतनी वीआईपी होती, इतनी ज़बरदस्त होती है कि इस setting की मदद से दोस्तों आप अपने फ़ोन की बड़ी से बड़ी प्रॉब्लम को दूर कर सकते हैं। और आज हम आपको इस setting की एक ऐसी प्रॉब्लम्स के बारे में बताएंगे जिसे दोस्तों आप चुटकियों में दूर कर सकते हैं। जहाँ दोस्तों अगर आपका फ़ोन भी गर्म होता है, हीट होता है, आप कोई गेम वगैरह खेलते हैं तो आपका फ़ोन काफ़ी ज़्यादा गर्म हो जाता है, या फिर दोस्तों आप क्या करते हैं कि आप जब भी कोई इंटरनेट वगैरह चलाते हैं, यूट्यूब वगैरह, तो आपका फ़ोन काफ़ी गर्म हो जाता है। तो ऐसी कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो दोस्तों आज हम आपको आपके डेवलपर की जो है चार setting बताएंगे और इन चारों सेटिंग्स को करने के बाद दोस्तों आपका फ़ोन कभी भी गर्म नहीं होगा। तो दोस्तों तीन setting आपको डेवलपर में करनी है और एक setting चौथे नंबर की अपने फ़ोन में करनी है। तो इसलिए अब आप वीडियो को पूरा देखना। अगर आप पूरा वीडियो देखेंगे तो उसके बाद जैसे ही आप चौथे नंबर की setting को करेंगे फिर आपकी फ़ोन की heating problem हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करें उससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप लोग आप लोग यहाँ पर इस बटन को प्रेस करके वीडियो को लाइक कर दीजिए, उसके बाद सब्सक्राइब पर प्रेस करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिए। अब इतना करने के बाद दोस्तों आपको नीचे कमेंट बॉक्स में जाना और कमेंट बॉक्स में आपको एक अच्छी सी कमेंट लिख देनी है। आपको कमेंट बॉक्स में लिख देना है नाइस ट्रिक या नाइस वीडियो, आसम वीडियो, इस तरीके से लिख के सेंड करना है। उसके बाद आपको बैक आना और उस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करना है। आप जैसे इतना कुछ कर लेते हैं तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। जैसा कि मैंने बताया कि आपको तीन setting डेवलपर में करनी है और चौथी setting अपने फ़ोन में करनी है और हर एक फ़ोन में ये setting मिलेंगी। तो सबसे पहले तो दोस्तों अगर आपके फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन ऑन नहीं तो आपको ऑन करना होगा इस setting को। तो कैसे ऑन करना, आपको अपने फ़ोन की setting में जाना है और ऊपर सर्च का ऑप्शन दिखाई देगा, तो यहाँ पर आपको आना और यहाँ पर आपको सर्च कर लेना बिल्ड नंबर। तो आप जैसे ही बिल्ड नंबर लिख के सर्च करेंगे आपको बिल्ड नंबर की setting मिलेगी। इस पर आपको टाइप करना है, यहाँ पर बिल्ड नंबर मिलेगा, इस पर आपको जल्दी जल्दी सात बार टाइप करना है। तो one two three four five six seven. अब जैसे टाइप करेंगे आपके फ़ोन में डेवलपर की setting आप ओपन होकर आ जाएगी। तो अब आपको setting में जाना है, setting में सबसे नीचे डेवलपर की setting मिलेगी या सिस्टम में जाएंगे तो यहाँ पर एडिशनल setting में सबसे नीचे डेवलपर ऑप्शन की setting मिलेगी। तो इसे दोस्तों आपको ओपन कर लेना है। अब दोस्तों इसे ओपन करने के बाद सबसे पहली setting आपको करनी है, यहीं पर नीचे आएंगे तो आपको एक setting मिलेगी रनिंग सर्विसेज के नाम से। अब दोस्तों यहाँ पर इसका काम क्या है कि आपको यहाँ पर टैप करना है और आपके फ़ोन में जितनी सारी सर्विस रन कर रही हैं जिनकी वजह से आपकी जो रैम है वो भर रही है, आपके सीपीयू जीपीयू पर लोड पड़ रहा है, तो आपको क्या करना है कि उससे सभी को जो है स्टॉप कर देना है एक एक करके। अब मैं एक आपको करके बता देता हूँ, उस पर टैप करना है और यहाँ स्टॉप पर क्लिक करना है। अब ये सर्विस जो है दोस्तों आपकी स्टॉप हो चुकी है यहाँ से। तो इस तरीके से जितनी भी सर्विसेज हैं इन्हें आपको स्टॉप कर देना है। इससे दोस्तों आपका फ़ोन जो है वो बहुत ज़्यादा गर्म होता है। पहली ट्रिक है जो दोस्तों आपको अपने फ़ोन में करनी है।
उसके बाद दोस्तों आपको जो है बैक आना है और दोस्तों बैक आने के बाद अब आपको अपने फ़ोन में जो है दूसरी सेटिंग करनी है। और दूसरी सेटिंग करने के लिए दोस्तों आपको यहीं पर थोड़ा सा नीचे आना है और नीचे दोस्तों आपको यहाँ पर एक सेटिंग मिलेगी जो है नेटवर्क डाउनलोड लिमिट के नाम से। तो यहाँ पर आपको ये सेटिंग मिलेगी, तो इस पर आपको आना है। और ये दोस्तों आप देखते हैं पंद्रह एम बी पी एस पर सेट है। अब दोस्तों ये जितना ज़्यादा हाई पर सेट होगा आपके फ़ोन पर उतना ही ज़्यादा लोड पड़ेगा, तो आपका फ़ोन उतना ही ज़्यादा हीट करेगा। तो इसे आपको नो लिमिट पर कर देना है। इससे दोस्तों आपके फ़ोन की परफॉर्मेंस पर, नेटवर्क पर, इंटरनेट पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन दोस्तों आपके फ़ोन की heating problem, गर्म होना हमेशा के लिए बंद हो जाएगा। तो ये दोस्तों दो सेटिंग ऑन करने के बाद अब आपको अपने डेवलपर के अंदर तीसरी सेटिंग करनी है। तो तीसरी सेटिंग करने के लिए दोस्तों आपको यहीं पर थोड़ा सा नीचे आना है। अब दोस्तों आप जैसे नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग ढूंढ लेनी है डोंट कीप एक्टिविटीज़ के नाम से। तो मैं यहाँ पर दोस्तों आपको सेटिंग ढूंढ कर दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी और ये सेटिंग दोस्तों बंद होगी। अब दोस्तों इससे क्या होता है कि आपके जो बैकग्राउंड में एक्टिविटी हुआ करती हैं उससे आपका फ़ोन जो है गर्म होता रहता है जब बैकग्राउंड में बहुत ज़्यादा एक्टिविटीज़ होती हैं। तो अगर आप इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो ये बैकग्राउंड की जितनी सारी एक्टिविटीज़ हैं उन सभी को रोके रहेगा, रोक देगा और फिर कभी भी आपका फ़ोन गर्म नहीं होगा। तो अब दोस्तों डेवलपर की ये तीन सेटिंग ऑन करने के बाद आपको जो है क्या करना है कि यहाँ से बाहर निकल आना है। और अब दोस्तों आपको अपने फ़ोन के अंदर चौथी सेटिंग करनी है। तो चौथी सेटिंग करने के लिए दोस्तों आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में जाना है और आप जब सेटिंग में जाएंगे तो आपको नीचे आना और नीचे यहाँ पर दोस्तों आपको लोकेशन की सेटिंग मिल जाएगी जो हर एक फ़ोन में होती है। तो आपको यहाँ पर आना। अब आपको अपने फ़ोन की लोकेशन वगैरह नहीं बंद करनी है, आपको नीचे जो है आपको एक सेटिंग मिलेगी लोकेशन सर्विसेज के नाम से, तो इस पर आपको टैप करना है। और यहाँ पर दोस्तों आपको दो सेटिंग दिखाई देंगी, वाईफाई स्कैनिंग, ब्लूटूथ स्कैनिंग, और ये दोनों सेटिंग दोस्तों ऑन होंगी। तो आपको क्या करना है कि इन दोनों सेटिंग्स को जो है कभी भी ऑन करके नहीं रखना, बंद कर देना है, क्योंकि अगर ये दोनों सेटिंग ऑन होती है तो आपका फ़ोन हर समय वाईफाई और ब्लूटूथ के नेटवर्क को बैकग्राउंड में ऑटोमेटिकली चौबीस घंटे स्कैन किया करता है और इससे आपका फ़ोन काफ़ी गर्म होता है। तो बस दोस्तों इन चार सेटिंग्स को ऑन करके आप अपने फ़ोन की जो है heating problem से अपने फ़ोन को हमेशा के लिए बचा सकते हैं और फिर कभी भी दोस्तों आपका फ़ोन गर्म नहीं होगा। तो दोस्तों यही था इस वीडियो में, I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपका कोई भी सवाल है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक शेयर कीजिए। Thank you.